सीजन वन से जहाँ कहानी खत्म हुई थी, सीजन टू में वहीं से शुरू होती है। वेब सीरीज में कुछ पुराने कैरेक्टर्स के साथ साथ कुछ नए चेहरे भी देखने को मिलते हैं। review करेंगे web series Hostages season two. Action thrill और कुछ ड्रामेटिक ट्विस्ट्स वाली इस वेब सीरीज के पहले पार्ट में एक डॉक्टर का परिवार हॉस्टेज था। वहीं यहाँ सिचुएशन चेंज होती है और हॉस्टेज बना के रखने की जगह के साथ साथ कुछ कैरेक्टर्स भी चेंज है। इस वेब सीरीज में कई सारे थ्रिलिंग मोमेंट्स हैं जो फिल्म को देखने का इंटरेस्ट बनाए रखते हैं। इस वेब सीरीज में सबसे पहले हम बात करना चाहेंगे लाइटिंग की, जो कि इस वेब सीरीज का एक बेहद इंपॉर्टेंट पार्ट रहा है। पहले कुछ नेगेटिव लाइटिंग पर बात कर लेते हैं। आजकल फिल्मों और वेब सीरीज में एक तेज बैकलाइट का चलन है, यानी दिन हो या रात हो, ज्यादातर बार सीन को सिनेमैटिक बनाने के लिए कैरेक्टर्स के पीछे से एक बड़ा फोकस लाइट मारा जाता है। आउटडोर शूट हो तो बैकलाइट के तौर पर सूरज की रोशनी का सहारा लिया जाता है, जो रियल लगता है। लेकिन कई बार रात के सीन्स में भी इस बैकलाइट का इस्तेमाल किया जाना आम सा हो गया है फिल्मों में। अब यह बैकलाइट सीन पर डिपेंड करता है। अगर उस सीन में ऐसा कुछ है कि पीछे कोई लाइट जलती दिख सके तो समझ आता है, लेकिन आजकल जबरदस्ती एक लाइट पीछे लगाकर सीन को सिनेमेटिक बनाने की कोशिश की जाती है। यहाँ इस वेब सीरीज में फिल्म का ज्यादातर पार्ट एक खंडरनुमा बंगले के अंदर है, जहाँ लाइट्स होने की संभावना बहुत कम होती है। बावजूद इसके कई सीन्स में कैरेक्टर के सर के पीछे तेज रोशनी सिनेमेटिक तो लगती है, लेकिन साथ ही साथ थोड़ा अनरियल भी लगता है। अगर हम लाइटिंग के पॉजिटिव पार्ट की बात करें तो वो शानदार है। आधा डार्क और आधी लाइट का फेस पर यूज करके जिस प्रकार से कैरेक्टर्स को दिखाया गया है वो सीन्स को इंटरेस्टिंग बनाता है। हालांकि वेब सीरीज है तो थोड़ी लिबर्टी ले ली जाती है, but all in all lighting की तारीफ की जानी चाहिए। मैक्सिमम जगह स्क्रीन प्ले बहुत अच्छा है। हर एक सीन के फाइनल एंडिंग से पहले ही उस सीन को खत्म करके अगले सीन पर आ जाते हैं, ताकि उस पिछले सीन में क्या घटता है उसे देखने की उत्सुकता बनी रहे। पूरी वेब सीरीज फोकस्ड है हॉस्टेजेस पर। अब पूरा सीन ये है कि कुछ लोग बंगले के अंदर छिपे हैं और बाहर चारों तरफ से पुलिस ने उन्हें घेरा हुआ है, यानी मेन फोकस बंगले के अंदर के कैरेक्टर्स और बाहर खड़ी पुलिस पर होना चाहिए, लेकिन बीच में एक जगह इस सिचुएशन को दरकिनार करके कहानी कहीं और भटकती नजर आती है। यानी करीब 20-25 मिनट तक बंगलों के अंदर का माहौल बहुत कैजुअल सा हो जाता है। लगता ही नहीं कि अंदर जो अपराधी है उन्हें बाहर पूरी पुलिस फोर्स ने घेर रखा है। खैर, उस 20-25 मिनट के अलावा कहीं पर भी इस गलती को दोहराया नहीं गया है। कुछ एक जगह बहुत अच्छे डायलॉग्स भी सुने जा सकते हैं, अच्छे in the sense meaningful. Ronit Roy की बात करें तो वो एक मंझे हुए एक्टर हैं। अपने इस गंभीर किरदार को जैसे उन्होंने Hostages के सीजन वन में मेंटेन रखा था, वैसे ही वो यहां बने रहते हैं। अमित सियाल का काम भी ठीक है, वैसे भी आजकल कोई भी वेब सीरीज उनके बिना पूरी होती नहीं है। कहने का मतलब है लगभग हर वेब सीरीज में वो नजर आ ही जाते हैं।
श्वेता प्रसाद बासु इस फिल्म में एक खास रोल निभा रही हैं। वो एक अच्छी कलाकार है, इसमें कोई शक नहीं है, लेकिन जैसा कि हमने the Tashkent file में देखा था, वो कई जगह ओवर ड्रामेटिक हो जाती है। कुछ वैसा ही यहाँ भी कई सीन्स में देखने को मिलता है। Dino Morea इस वेब सीरीज में एक विलन के रोल में है। एक वेब सीरीज मेंटलहुड के अलावा वो कई साल बाद वेब सीरीज में नजर आए हैं, वो भी एक विलन के तौर पर। उनका चार्म लुक और पर्सनैलिटी उनके इस किरदार को सूट भी करता है। पहले के मुकाबले उनकी एक्टिंग में काफी मैच्योरिटी आ गई है और ये मैच्योरिटी उनके हर सीन में महसूस किया जा सकता है। Hostages 2 में जो नए किरदार शामिल हुए हैं उनमें से एक हैं Divya Dutta. पुलिस विभाग में नेगोशिएटर जैसी भी कोई डेजिग्नेशन होती है, मुझे तो एक्चुअली आज ही पता चला। इससे पहले हमने फिल्मों और वेब सीरीज में हॉस्टेज सिचुएशन में पुलिस कमिश्नर या एसपी को ही क्रिमिनल्स के साथ नेगोशिएट करते देखा है। पहली बार इस वेब सीरीज में पुलिस विभाग में एक नेगोशिएटर देखने को मिली है जो क्रिमिनल्स के साथ बातचीत करके उनकी डिमांड सुनती है और देखा जाए तो पूरी फोर्स को वो ही लीड कर रही है। डीजी तक के ऑफिसर भी उनके हिसाब से ही काम करते दिखाए गए हैं इस वेब सीरीज में। एनीवेज, उन्होंने भी अपने रोल को अच्छा निभाया है। वेब सीरीज में हॉस्टेजेस के तौर पर एक लेडी पुलिस ऑफिसर को भी बंधक बनाया जाता है और ये एक बार भागने की नाकाम कोशिश करेगी, ये लगभग पता चल ही जाता है। लेकिन एज एन हॉस्टेज उसका रोल इतना तो था कि क्रिमिनल्स द्वारा छोड़े जाने पर उसके कुछ और सीन्स हमें देखने को मिलते, लेकिन वो एक ऐसी कैरेक्टर थी जिसे अचानक से वेब सीरीज से गायब ही कर दिया गया। बट ये तो एक फिल्म मेकर की सोच होती है कि कब किस कैरेक्टर को कितना दिखाना है। फिल्म का बैकग्राउंड म्यूजिक भी अच्छा है, सीन्स को सपोर्ट करता है। एक्शन सीन्स भी इंप्रेसिव हैं, ज्यादातर गन शॉट्स वाले एक्शन देखने को मिलते हैं। कुल मिला के यही कह सकते हैं कि अगर आपको इसका सीजन वन अच्छा लगा था तो नो डाउट इस बार आपको पहले से भी ज्यादा थ्रिल, एक्शन और ड्रामा देखने को मिलेगा। मेरी तरफ से इस वेब सीरीज को 3.5 stars. Have a nice day.